दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बता alibaba से shopping kaise kare. दोस्तों, यही नहीं, साथ के साथ ये भी बताऊंगा कि alibaba पर अकाउंट कैसे बनाएं, shopping kaise kare, कोई भी सामान अगर ऑर्डर कर दिए हैं और वो आपको पसंद नहीं है तो उसे वापस कैसे करें, अगर आप ऑर्डर कर दिए हैं तो कैसे पता करेंगे आपका सामान कहाँ तक पहुँचा। और यही नहीं, सबसे इम्पोर्टेंट, ऑर्डर करने से पहले कैसे पता करें कि कोई भी सामान ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है। तो दोस्तों, अगर आप भी alibaba से shopping करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब पर आपको alibaba से shopping kaise kare इस तरह का काफ़ी सारा वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन अभी क्या है कि 2021 में पहले से काफ़ी चीज़ें पहले से अपडेट हो गया है, चेंजेस हो गया है। तो दोस्तों, जो फीचर्स चेंज हो गया है उसमें मैं आपको आज सिखाऊंगा कि alibaba पर shopping kaise करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी shopping करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम प्ले स्टोर पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर हम सर्च बॉक्स में आएंगे और यहाँ पर लिखेंगे alibaba। जैसे ही सर्च करेंगे तो ये वाला एप्लीकेशन आपके सामने आएगा, इसे डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, आप वहीं से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद हम ओपन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, जैसे ही ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पहले आपको लॉगिन नहीं करना होता है, आप बाद में भी लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है, आपको जो भी shopping करना है उसे आपको चूज करना होगा। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर सब कुछ बिकता है, मतलब ए टू जेड। तो जैसे मान लीजिए कि कोई ऐसा प्रोडक्ट है, जैसे मान लीजिए कि हमारा कोई दोस्त है, हमारा कोई पड़ोसी है, कोई ऐसा प्रोडक्ट ऑर्डर किया है alibaba से जिसका नाम हम नहीं जानते, तो उसको कैसे यहाँ पे सर्च करेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर एक आइकन है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा और जो भी प्रोडक्ट होगा उसके सामने ले जाएंगे, चाहे वो कैसा भी प्रोडक्ट हो। तो अगर इस साइट पर वो प्रोडक्ट अभी अवेलेबल होगा तो हमें दिखा देगा और हम वहीं से ऑर्डर कर सकते हैं। यही नहीं, दूसरा तरीका है कि हम यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तीसरा तरीका है यहाँ से फ़ोटो अपलोड करके भी हम ढूंढ सकते हैं। तो दोस्तों, इस पे बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट है, इसलिए हमें काफ़ी सारा ऑप्शंस भी मिलता है, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन आता है, सबसे पहले इसके फीचर्स के बारे में हम समझ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको ऑर्डर करना भी सिखाऊंगा। क्योंकि दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि किसी भी साइट पर आप ऑर्डर करते हैं तो उसके बारे में एक एक बारीकी आप पहले जानिए, तब ऑर्डर कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर जाएंगे हम दूसरे वाले ऑप्शन में। तो इसमें क्या होता है कि जब कोई प्रोडक्ट खरीदता है तो रिव्यू करते हैं, तो कई लोग इस पर अपलोड कर देते हैं, ठीक है। या फिर मान लीजिए कि कोई मोबाइल फ़ोन लॉन्च हुआ तो उसका भी वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। तो हम किसी भी प्रोडक्ट को ऑर्डर करने से पहले हम छोटा सा एक वीडियो देख करके अनुमान लगा सकते हैं कि ये प्रोडक्ट कैसा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है मैसेज का, यहाँ से हम इनके टीम से मतलब हम मैसेज करके बात कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमें ऑर्डर करने में कोई भी संदेह हो रहा है कि हमारा सामान कैसा होगा, हमारा ऑर्डर कितने दिन में पहुंचेगा, या फिर हमारा पेमेंट करने के बाद सामान आएगा भी या नहीं, तो कुछ लोग के मन में अगर डर है तो आप बात भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं कहूँगा कि बिना संदेह आप ऑर्डर कर सकते हैं। और मैं आपको ऑर्डर करने का प्रोसेस भी बताऊँगा और कैसे ऑर्डर करना है, मतलब कितना ऑर्डर करना है, ये भी मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो भी आप ऑर्डर करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे अगर यहाँ पे साइन अप हम किए रहते तो जो भी अगर हम ऑर्डर करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि हमारा सामान कितना ऑर्डर हुआ है। अगर मान लीजिए कि हम एक किए रहेंगे तो एक दिखेगा, दो करेंगे तो दो दिखेगा, इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद लास्ट में एक ऑप्शन आता है माई अलीबाबा, ठीक है। इस पर हमें अकाउंट बनाना होता है, तो यहाँ से हम अपना डीपी लगा सकते हैं, यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से रजिस्टर करते हैं। रजिस्टर करने के लिए साइन इन और रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन आता है लॉगिन करने के लिए। आप चाहें तो फेसबुक से भी कर सकते हैं, दूसरा नंबर आप गूगल से भी कर सकते हैं। तो हमारा माने तो गूगल से करना आसान होता है, क्योंकि गूगल पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितना भी जीमेल आईडी होगा वो आपके सामने आ जाएगा। आप किसी भी जीमेल आईडी पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन हो जाता है और उसमें कोई भी ओटीपी वगैरह नहीं देना होता है, नहीं हमें पासवर्ड बनाना होता है। तो चलिए मैं गूगल से कर लिया हूँ। तो यहाँ पर हमारा नाम आ गया है और यहाँ पर डीपी आ गया है, लेकिन अभी शो नहीं हो रहा है क्योंकि नेट कनेक्शन स्लो है। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको ऑर्डर करने का प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे ऑर्डर करते हैं। तो ऑर्डर करने के लिए हम होम पेज पे आएंगे और यहाँ से हम देखेंगे कि हम ऑर्डर करना क्या चाहते हैं, या फिर अगर कोई प्रोडक्ट आपके मन में है तो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ। तो जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ रेडमी का फ़ोन, क्योंकि चाइनीज ये फ़ोन है वो और वहाँ पे काफ़ी मात्रा में ये बिकता भी है। तो यहाँ पे देखिए मैं सर्च कर लिया रेडमी नोट टेन प्रो, ठीक है, इसी को मैं ऑर्डर करता हूँ। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा। जिस पे भी आप ऑर्डर करना चाहते हैं प्रोसेस सबका सेम रहेगा, चाहे प्रोडक्ट कोई भी हो, ऑर्डर करने का प्रोसेस सेम रहेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ वीडियो हमें दिखाया जाएगा, जो मैं आपको पहले ही बताया कि ऑर्डर करने से पहले हम छोटा से एक वीडियो देख सकते हैं कि वो फ़ोन कैसा है या फिर जिस प्रोडक्ट को हम ऑर्डर कर रहे हैं वो प्रोडक्ट कैसा है, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है चैट नाउ का। अगर मान लीजिए कि प्रोडक्ट में कोई भी आपको संदेह लग रहा है तो आप इनके टीम से चैट कर सकते हैं, यहाँ से सेंड इंक्वायरी भेज सकते हैं और ऑर्डर करना चाहते हैं तो स्टार्ट ऑर्डर पर क्लिक करेंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमसे पूछ रहा है कि आप रैम कितना जीबी तक लेना चाहते हैं, सिक्स जी या फिर एट जी। तो चलिए मैं एट जी लेने वाला हूँ। कितना लेना चाहते हैं तो अगर प्लस पर क्लिक करेंगे तो एक पीस हो जाएगा। अगर और करना चाहते हैं, जितना ज़्यादा लेंगे उतना आप ले सकते हैं, कम लेना चाहते हैं तो माइनस पर क्लिक करेंगे। चलिए मैं एक पीस लेना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ स्टार्ट ऑर्डर पर क्लिक करेंगे और दोस्तों उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमें प्राइस बताया जा रहा है कि इसका कीमत होगा दो सौ पंचानवे डॉलर, ठीक है। अब इसके हिसाब से आप देख सकते हैं कि आपका कितना प्राइस बैठा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अलीबाबा से ऑर्डर करने का सबसे सही तरीका उनके लिए होता है जिनके पास दुकान हो। इस पर क्या है कि जितना ज़्यादा ऑर्डर करेंगे उतना प्राइस कम होते जाएगा। अगर मान लीजिए कि मैं एक ऑर्डर कर रहा हूँ तो दो सौ पंचानवे डॉलर है, अगर मैं दस करूँ तो ये दो सौ हो जाएगा, अगर मैं पचास करूँ तो उससे भी कम होगा, अगर मैं पाँच सौ पीस करूँ, ठीक है, तो ये सौ डॉलर में भी हमें मिल जाएगा। तो अलीबाबा से ऑर्डर कब किया जाता है, थोक माल किया जाता है। अगर आप सिंगल पीस करेंगे तो भी आपको कुछ छूट तो मिलेगा, इंडिया के हिसाब से तो छूट मिलेगा ही, लेकिन ये है थोक वालों के लिए, जिनके पास दुकान है, जिनके पास अपना शॉप है, जो सेल करते हैं, उनके लिए ये बेस्ट है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर हम अपना एड्रेस भरेंगे। तो एड्रेस भरने के लिए यहाँ एड्रेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नाम देंगे, यहाँ पे मोबाइल नंबर देंगे, यहाँ पे अपना एड्रेस देंगे। उसके बाद यहाँ पे अपॉइंटमेंट देंगे, यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो ये हमसे पूछ रहा है यहाँ पे आप क्या करते हैं, आप बिजनेस करते हैं, आपके पास कोई फैक्ट्री है इस तरीके का, तो हम किसी एक पर क्लिक कर देंगे क्योंकि हमारे पास फैक्ट्री तो नहीं है। चलिए मैं किसी पे भी क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद इसको इनेबल कर देंगे। उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों देखिए हमारा एड्रेस सेव हो गया। उसके बाद यहाँ सबमिट टू कंफर्म पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे देखिए जैसे मैं सबमिट टू कंफर्म कर रहा हूँ तो यहाँ पे ये बता रहा है कि आप 10 पीस ले सकते हैं, मतलब 10 पीस से कम नहीं ले सकते। तो दोस्तों ये तो मैं पहले ही बताया कि जिनके पास शॉप है उनके लिए ये है। तो अगर आपके पास शॉप है तो आप ये ले सकते हैं। चलिए मैं फिलहाल 10 पीस ही करूँगा अगर कह रहा है तो। उसके बाद दोस्तों जैसे ही मैं 10 पीस करके सबमिट टू कंफर्म किया तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। उसके बाद इसको हम कट कर देंगे। यहाँ पे क्या है कि जो भी हमारा सेलर होगा ये डायरेक्ट अलीबाबा से ये माल नहीं आता है, कुछ सेलर्स होते हैं जो माल खरीद करके रख लेते हैं और वो हमें माल यहाँ पे देते हैं। तो यहाँ पे हमें वेट करना होगा क्योंकि सेलर के पास से अभी हमें मैसेज दिया जाएगा कि इसका प्राइस क्या होगा, क्योंकि हो सकता है कि वो अपना चार्ज कुछ इसमें ऐड कर सकता है। तो हमें यहाँ पे थोड़ी देर वेट करना होता है। यहाँ पे बता भी रहा है कि waiting for supplier to accept order, ठीक है। तो हमें थोड़ा वेट करना है, अभी हमें एक मैसेज मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप वेट करते हैं और सप्लायर की तरफ से कोई भी आपको मैसेज मिलता है, उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद इसमें कोई भी काम नहीं है, जस्ट आपको इस दूसरे वाले स्टेप में पेमेंट करना होगा, ठीक है। पेमेंट करेंगे और आपका ऑर्डर कंफर्म हो जाएगा। उसके बाद आपको वेट करना होता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इंडिया में ऑर्डर आने में थोड़ा ज़्यादा ही टाइम लगता है, तो इसलिए आपको थोड़ा वेट करना होगा। लेकिन अगर आप ऑर्डर नहीं लेना चाहते तो यहाँ पे कैंसिल ऑर्डर पर क्लिक करके ऑर्डर को कैंसिल भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो अलीबाबा डॉट कॉम के जो टीम है उनसे अगर कोई मदद लेना चाहते हैं तो यहाँ हेल्प पर क्लिक करके उनसे आप बात कर सकते हैं। दोस्तों यही नहीं, ये ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पे सिंगल पीस नहीं ले सकते, जैसे उसमें बताया जा रहा था कि आप टेन पीस ही ले सकते हैं, लेकिन किसी किसी प्रोडक्ट को आप सिंगल पीस में भी ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये फाइव जी फ़ोन है, इसका कीमत अट्ठाईस सौ रुपये है। इस पर अगर मैं जाता हूँ तो इसको आप सिंगल में भी ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे वीडियो देखेंगे, उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट ऑर्डर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कलर सेलेक्ट करेंगे। चलिए मैं कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर स्टोरेज सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ स्टार्ट ऑर्डर पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद प्रोसेस टू पे पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन में जब आएगा तो यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा। हम यहाँ पे पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के लिए मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें कह रहा है कि वीज़ा कार्ड से करेंगे, अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किसी से भी कर सकते हैं। आप किसी से भी यहाँ पे कर लेंगे। अगर आपके पास कोई दूसरा कार्ड है तो उससे भी आप नीचे यहाँ पे क्लिक करके उससे भी आप कर सकते हैं। उसके बाद अपना सभी डिटेल्स यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद उसके बाद आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे उस पर क्लिक करेंगे आपका ऑर्डर कंफर्म हो जाएगा और आपको अब वेट करना है। कुछ दिन बाद आपके घर पे जो भी आप एड्रेस दिए हैं उस पे आपका प्रोडक्ट आ जाएगा। यही नहीं, अपना प्रोडक्ट चेक करने के लिए कि हमारा प्रोडक्ट कहाँ तक आया है और ऑर्डर हुआ है या नहीं, अगर ऑर्डर हो गया है तो उसको कैंसिल करने के लिए भी आप यहाँ कार्ड का जो ऑप्शन है इस पर जाएंगे।
और जो भी आप यहाँ पे shopping किए होंगे, जो भी आप ऑर्डर किए होंगे, वो टोटल यहाँ पे दिखेगा। मैं वहाँ पे पेमेंट करने के बाद ऑर्डर नहीं किया था क्योंकि वो फ़ोन मेरे को नहीं लेना था और यहाँ पे जो भी आप किए रहेंगे वो यहाँ पे दिखेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप alibaba डॉट कॉम पर ऑर्डर कर सकते हैं और सस्ते सामान मंगा सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जितना ज़्यादा खरीदेंगे उतना आपको कम प्राइस पे मिलेगा।